फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Allen के special ranker test S R T test, जो कि कुछ लिमिटेड सेंटर्स के लिए हो रहा है, ठीक है, और क्लास एट्थ टू टेंथ के लिए हो रहा है। ये मैं आपको शुरू में ही बता रहा हूँ। क्लास एट्थ में अभी आप हैं, नाइन्थ में या टेंथ में, तो ही आप इस टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं फॉर लिमिटेड सेंटर्स। अब कमेंट में आएगा कि भाई एट्थ से पहले के लिए क्यों नहीं हो रहा, या जो है सब सेंटर के लिए नहीं क्यों रहा क्यों नहीं हो रहा, वो Allen का डिस्क्रिप्शन है। Allen नहीं करना चाह रहा है तो कुछ सोच के ही नहीं करना चाह रहा होगा, ठीक है। देखना कैसे है, आपने सबसे पहले ये देखना है कि आप किस स्टडी सेंटर में पढ़ना चाहते हो, ठीक है, कौन सा स्टडी सेंटर आप चाह रहे हो Allen का पढ़ने के लिए, ठीक है। उस स्टडी सेंटर को आपने यहाँ पे आके सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट सेंटर है, इस पर क्लिक करोगे ये सब इतना खुल जाएगा, ठीक है। ये सारे सेंटर है। सपोज आप देख रहे हो चंडीगढ़, पंचकुला, मोहाली, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पे बैनर भी दिखा रहा है और यहाँ पे राइट साइड में नोटिफिकेशन भी आ रहा है, special ranker test for class eight to ten student, इसके ऊपर क्लिक करना है। और कोई सेंटर चूज कर लो, जैसे कोटा में तो नहीं हो रहा, सपोज जैसे आप कोटा देखो तो कोटा में नहीं हो रहा है क्योंकि कोटा में उनकी अपनी अलग मेथोडोलॉजी है, उस हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। देखो अब यहाँ पे यहाँ पे कहीं कोई नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है स्पेशल रैंकर टेस्ट का, तो यानी कोटा के लिए नहीं हो रहा है। और कोई सेंटर सेलेक्ट करके देख लो, यहाँ पे क्लिक किया आ, से देहरादून, देहरादून पे क्लिक किया मैंने, देहरादून में हो रहा है, ठीक है, ये यहाँ पे हो रहा है। तो आपने सबसे पहले पहला स्टेप सबसे पहला स्टेप क्या है कि जिस स्टडी सेंटर में पढ़ना चाहते हो उसको यहाँ से सेलेक्ट करके देखो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, tallentex है, ए सेट है, उसके हिसाब से आप बाद में भी एडमिशन ले सकते हो। जब इस पर क्लिक करोगे तो ये कुछ ऐसा खुलेगा। इसमें देखो मैंने पहले ही बता दिया क्लास एट से दस स्टूडेंट के लिए जेई मेन एडवांस और नीट यूजी के लिए स्पेशल रैंकर टेस्ट है एस आर टी, और टेस्ट की डेट है twenty six November two thousand twenty three, एक बजे से तीन बजे तक का एग्जाम है, दो घंटे का एग्जाम है, ठीक है। स्कॉलरशिप क्या है? Scholarship up to ninety percent based on S R T performance. जो आपकी इस टेस्ट में परफॉर्मेंस रहेगी, जैसे tallentex था उसी के हिसाब से उसी तरह से इसकी भी मेथडोलॉजी है, फिर ए सेट आता है, ठीक है। तो नाइन्टी परसेंट की स्कॉलरशिप आपको फीस पे अप टू नाइन्टी परसेंट की फीस पर मिल जाएगी। स्पेशल फी बेनिफिट क्या है? Student who appear for tallentex twenty four and S R T can avail best of the two scholarship. Suppose आपको tallentex में मिली ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, इसमें मिल गई फोर्टी परसेंट, तो आप ये वाली अवेल कर सकते हो। या tallentex में फोर्टी परसेंट मिली थी, इसमें ट्वेंटी परसेंट मिली थी, तो आप tallentex वाली अवेल कर सकते हो। तो early bird advantage क्या है? Avail scholarship on limited period, reduce fee for session twenty four twenty five. Allen ने पिछले साल भी ऐसा किया था कि एक डेट दे दी थी लास्ट ईयर, मुझे याद नहीं, I think twenty third December या कुछ थी, कि अगर आप इससे, या ट्वेंटी दिसंबर थी, कि अगर आप इससे पहले एडमिशन ले लेते हो तो अबव this scholarship कुछ और फर्दर दस बारह हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिला था आपको, डिपेंड्स अपॉन क्लासेस। तो इस बार भी ये चीज़ वो दे रहे हैं कि इस स्कॉलरशिप के ओवर एंड अबव भी आपको कुछ कैश डिस्काउंट फीस में मिल जाएगा।
ठीक है, Allen कैरियर इंस्टीट्यूट के बारे में दिया है, ये तो आप जानते ही हो। अब ये देखो advance batch, special ranker test से आपको क्या मिलेगा, Advance Batch मिलेगा। स्पेशल रैंकर टेस्ट से Advance Batch मिलेगा, नर्चर कैरियर फाउंडेशन बैच मिलेगा। इसका क्या है, ये उन स्टूडेंट के लिए सही है जो कि अपनी करंट जो ये वाली क्लास है उस क्लास की प्रिपरेशन को समझ रहे हैं कि मेरी अच्छी खासी हो गई है, अब मुझे बोर्ड के लिए भी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम की ज़रूरत नहीं है, मैं उस टाइम को यूज़ कर सकता हूँ। अगर आपको लग रहा है कि भाई मुझे बोर्ड पे ज़्यादा फोकस करना है तो फिर आप इस बैच को अवॉइड करने का सोच सकते हो, फिर आप अप्रैल में एडमिशन ले सकते हो। वैसे ये वाला जो बैच होता है ये दिसंबर के लास्ट वीक में स्टार्ट होगा और जहाँ तक मैं समझता हूँ थर्टी फर्स्ट जैन तक ये चलता है। उसके बाद इसमें बोर्ड प्रिपरेशन लीव दे दी जाती है। इसमें आपको टेंथ का फाउंडेशन लेवल का एडवांस का मटेरियल कराया जाएगा, प्लस इसमें थोड़े बहुत इलेवेंथ के टॉपिक भी ये लोग टच कर देते हैं। तो अगर आप लग आपको लग रहा है कि आप इसमें कोप अप नहीं कर पाओगे तो बेटर है कि आप अप्रैल में एडमिशन लेना आफ्टर बोर्ड, क्योंकि अगर आप क्लास टेंथ में हो तो सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी बोर्ड है। ठीक है, बोर्ड एग्जाम आपकी प्रायोरिटी। अगर आपको जरा सा भी डाउट है कि आप बोर्ड की प्रिपरेशन के साथ मैनेज नहीं कर पाओगे तो मत लेना एडमिशन, मेरी एडवाइस आपको यही है। ठीक है, wish to lead in this an early start, intent to crack this I J S O with high rank, इसमें ओलंपियाड वगैरह की प्रिपरेशन करा देते हैं। Robustly prepare for K V P Y and international Olympiad. ठीक है, with board exam getting serene and getting either delayed or split in two terms, student joining advance batch will get an extra edge of around two month, December to January, जो मैंने आपको पहले बताया। लेकिन अभी तो इस बार तो टू टर्म्स में स्प्लिट हो नहीं रहे, वो तो लास्ट ईयर की बात थी। ठीक है, take lead over lakhs of student in the country. देखो नॉर्मली सब लोग अप्रैल में जून में स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन, तो अगर आप दो महीने पहले पढ़ लोगे तो नेचुरली लीड तो ले ही लोगे। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट चीज इसमें आती है, student going into advance career foundation batch will get the chance of further shortlisting to the limited and exclusive pool of special ranker group. ठीक है, जो लोग बोल रहे थे इसका मुझे एस आर जी बैच में एडमिशन मिल जाएगा, इस बैच से नहीं मिलेगा। ठीक है, फर्दर शॉर्टलिस्टिंग यानी इस बैच में अगर आप एडमिशन लेते हो तो फिर से आपके टेस्ट होंगे जिनको कि बैच सिलेक्शन टेस्ट बोला जाता है। इनके बारे में मैंने अलग से वीडियो भी बनाया है, ऊपर आपका आइकन आ रहा है वहाँ देख सकते हो, बैच सिलेक्शन टेस्ट। तो इस बैच में अगर आप एडमिशन ले लेते हो तो बैच सिलेक्शन टेस्ट में शामिल होने का आपको मौका मिलेगा। वो जहाँ तक मैं समझता हूँ अप्रैल वाले बच्चों को भी मिल जाता है। ठीक है, और आप स्पेशल रैंकर ग्रुप में अगर उस टेस्ट में अच्छा परफॉर्म करते हो तो स्पेशल रैंकर ग्रुप के बैच में आप सेलेक्ट हो सकते हो, where you will be rigorously trained towards the making to the top most rank of J E E NEET along with carrying exceptional chance to clear K V P Y in Olympiad. Naturally उसमें वो ये लोग अगर इनको लगता है बच्चा मेहनत करने वाला ज़्यादा है और अच्छा उसका बेसिक्स वगैरह क्लियर है तो वो उसको एडवांस लेवल की चीज़ें पढ़ाते हैं, हाई लेवल के टीचर से पढ़ाते हैं। ठीक है, जो कि हर बच्चा नहीं पढ़ सकता, ये भी इसमें एक बात है। कुछ लोग सोचेंगे कि ये डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, मेरे हिसाब से ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। ये है कि जिन बच्चों के अंदर पोटेंशियल है उन बच्चों को वो उस लेवल पे पढ़वाएंगे। ठीक है, सपोज मेरा पोटेंशियल ही है कि अभी मैं ना N C E R T clear नहीं कर पा रहा हूँ और वो मुझको प्रिपरेशन करा रहे हैं आर एम ओ की, तो मैं नहीं कर पाऊंगा ना, तो मेरा मैं एन सी ई आर टी भी नहीं कर पाया, क्योंकि वो तो मुझे आ ही नहीं रही थी और ये लोग पढ़ाने लगे आर एम ओ लेवल का, ये मुझे आता नहीं तो ये वाला मैं पढ़ ही नहीं पाऊंगा, ना इसकी प्रिपरेशन हुई ना इसकी प्रिपरेशन हुई। तो कुछ लोग जो बोलते हैं कि ये चीज़ गलत है, मेरे हिसाब से मुझे तो नहीं लगता गलत है। अगर किसी स्टूडेंट का पोटेंशियल ज़्यादा है और वो उसको उस पोटेंशियल पे पढ़ा रहे हैं तो मुझे नहीं लगता ये गलत है। आप अपना पोटेंशियल देखो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सारे जो आई I T में सिलेक्शन होते हैं, नीट में होते हैं, वो स्पेशल रैंकर ग्रुप से होते हैं, ऐसा तो होता नहीं है, ठीक है। तो अपना पोटेंशियल देखो, उस हिसाब से पढ़ना है। Why to take competitive lead, ये सारी चीज़ें बता दी हैं, ज़्यादा बात करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। Student currently studying in class six, class eight, nine and tenth can appear in S R T, special ranker test में वो लोग अपीयर हो सकते हैं। सब्जेक्ट जो है ये यहाँ पे पैटर्न और सिलेबस दिया हुआ है आपको, P C M B plus mental ability, मोटा मोटा एन सी ई आर टी का सिलेबस होता है सारा, ठीक है। सिलेबस जो है, syllabus of class eight, nine and ten for respective classes, आपकी जो क्लास है उसी का सिलेबस इसमें आएगा। टेस्ट का पैटर्न क्या है, देखो इसमें सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। tallentex में कितने आए थे, वन ट्वेंटी, इसमें आएंगे hundred objective question, single correct answer होगा, plus three for correct answer, minus one negative marking. Sorry one twenty नहीं, उसमें आए थे एट्टी क्वेश्चन, उसमें चार नंबर का क्वेश्चन था ना, तो इसमें आपको दो घंटे में हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने पड़ेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि tallentex से थोड़ा सा लोअर लेवल होगा इसका, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है और टाइम सेम है, प्लस थ्री करेक्ट आंसर यानी तीन सौ मार्क्स का पेपर होगा। Allen का जो tallentex था वो एट्टी इंटू फोर, वो थ्री ट्वेंटी मार्क्स का होता था, ठीक है। माइनस वन नेगेटिव मार्किंग है, इसमें मेंटल एबिलिटी में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। tallentex में क्या था, मेंटल एबिलिटी में भी नेगेटिव मार्किंग थी। तो हर तरह से ये टेस्ट tallentex के कंपैरिजन में ईजी होगा, और जहां तक मैं समझता हूँ सेम मार्क्स पे tallentex के कंपैरिजन में स्कॉलरशिप भी कम मिलेगी, ठीक है। सपोज आपके tallentex में फिफ्टी परसेंट आए और इसमें भी फिफ्टी परसेंट आए, तो tallentex में से आपको मिल गई यहाँ फोर्टी परसेंट, तो हो सकता है इसमें थर्टी परसेंट ही मिले, ठीक है। क्योंकि जितना मेरा एनालिसिस है, tallentex इनका बेस्ट एग्जाम है, स्कॉलरशिप जो बेस्ट मिलती है वो tallentex में मिलती है, और इसी तरह से उसका लेवल भी हाई हो जाता है। क्लास नाइन टेंथ के लिए ये क्वेश्चन है, फिजिक्स के ट्वेंटी, केमिस्ट्री के ट्वेंटी, बायो के ट्वेंटी, मैथ्स के ट्वेंटी, I Q के ट्वेंटी, इलेवेंथ के लिए ये है। मीडियम इसका इंग्लिश रहेगा, मोड ऑफ एग्जाम केवल ऑफलाइन रहेगा, ऑनलाइन नहीं रहेगा। टाइम एक बजे से तीन बजे तक है और दो घंटे का आपका ये पेपर रहेगा, ठीक है। Student shall be given advantage to deposit the fee under early bird fee advantage, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर आप एक पर्टिकुलर डेट से पहले फी जमा करेंगे तो ये आपको कुछ और भी स्कॉलरशिप के ऊपर भी डिस्काउंट देंगे, ठीक है। एस आर टी एग्जाम का अगर आपको डिटेल में सिलेबस देखना है तो आप यहाँ पे क्लिक करना और जिस भी क्लास का देखना है वो यहाँ से सिलेबस देख लेना। Up to ninety percent scholarship है इन बैचेस की, ठीक है। All scholarship will be declared on the exam result itself, जब रिजल्ट आएगा तब वो आपको बता देंगे कि भाई ये स्कॉलरशिप है।
S R result of S R T exam offline test उनतीस तारीख को इसका रिजल्ट आ जाएगा। छब्बीस को एग्जाम है, उनतीस नवंबर को आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ये रिजल्ट का लिंक दिया हुआ है, इसके बेसिस पे आपको स्कॉलरशिप वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगी। रजिस्ट्रेशन का मेथड क्या है और लास्ट डेट इसमें क्लियर कट लिखी हुई है। रजिस्ट्रेशन का मेथड है ये, यहाँ पे क्लिक करना, रजिस्ट्रेशन के लिए चले जाओगे। रजिस्ट्रेशन फी है इसकी हंड्रेड रुपी, ठीक है। और Allen का जो एस आर टी का एडमिट कार्ड है वो यहाँ पे क्लिक करने में three days before the test date या Allen सेंटर से फिजिकली भी मिल सकता है। लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन की ट्वेंटी फोर्थ नवंबर है, ट्वेंटी सिक्स्थ को पेपर है, तो आप ट्वेंटी फोर्थ तक रजिस्टर कर सकते हैं। जब आप रजिस्टर now पे क्लिक करोगे तो इस तरह का एक पेज खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपने अपना साइन इन करना है, password, full name, mobile number वगैरह दे देना। Allen इंटरेस्टेड स्टडी सेंटर, देखो जैसे ये मैंने चंडीगढ़ सेलेक्ट किया हुआ था, जब टेस्ट भरने से पहले चंडीगढ़ सेलेक्ट किया था, तो चंडीगढ़ के अंदर जितने भी सेंटर आते हैं, चंडीगढ़, पंचकुला, मोहाली, हिसार, देहरादून, रोहतक, अमृतसर, बठिंडा, जम्मू, जिनका की पेरेंट सेंटर चंडीगढ़ है, वो सारा उनके लिए ये एप्लीकेबल है, ठीक है। तो सबसे पहला प्रोसेस वही है, सबसे पहले आपको Allen की वेबसाइट पे उस वो सेंटर सेलेक्ट करना है जहाँ पे की, की जहाँ पर आप स्टडी करना चाहते हैं। अगर वहाँ एस आर टी हो रहा है तो ये फॉर्म आप ज़रूर भर दो, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फीस है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। हो सकता है आपका अगर सपोज tallentex में उतना अच्छी बात नहीं बन पा रही थी तो इसमें आपको बेटर स्कॉलरशिप मिल जाए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे। आप अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। All the best.